आजकल ज्यादातर लोग कम काम करते हैं और उनकी सेहत ठीक नहीं रहते। सेहत जीवन का तरीका है। अगर आप जीवन को पूरी तरह से काम करने देंगे, तो ये सेहत मन्ध होगा। इस शरीर का इस्तिमाल करके ही आप इसे अच्छा रख सकते हैं। जितना ज्यादा आप इसका इस्तिमाल करेंगे, ये उतना ही बहतर होता जाएगा। एक युवा डॉक्टर था। वो एक सीनियर डॉक्टर के पास गया। और बोला कि उसे एक मरीज के रोक का पता लगाने में परिशानी हो रही है। तब सीनियर डॉक्टर ने कहा, ओ, बेचैनी और उल्टियां। हाँ, लेकिन मुझे कोई मेडिकल कारण नहीं नजरा रहा। उसे बेचैनी और उल्टि होने का। तो सीनियर डॉक्टर ने सुझाव दिया। उससे पूछे कि क्या वो गॉल्फ खेलता है। अगर वो खेलता है, तो उसे छोड़ देने के लिए कही। अगर नहीं खेलता, तो खेलने के लिए कही। वो ठीक हो जाएगा। सेहत ऐसी ही है। वाकई। कुछ लोग ज्यादा काम करते हैं और उनकी सेहत खराब है। अगर आप इस धर्ती पर 200 साल पहले होते, तो शारीरिक रूप से आप कम से कम आज से 20 गुना ज्यादा काम करतें। शारीरिक काम, निश्चित रूप से, है न, आप यहाँ चल कर आते, आप सब कुछ अपने हाथों से करते, आप कम से कम 20 गुना ज्यादा काम करते, मुझे लगता है मैं कम कह रहा हूँ, शायद 100 गुना ज्यादा। आप में से कुछ लोग 200 गुना ज्यादा। तो अगर आप उतना काम कर रहे होते, तो मैं कहता ब्रेक लीजिए, थोड़ा आराम कीजिए। फिलहाल तो शरीर का इस्तमाल ही नहीं हुआ है। इस शरीर का इस्तमाल करके ही इसे स्वस्त रखा जा सकता है। जब आप सेहत कहते हैं, तो आप शारीरिक सेहत की बात करते हैं। आपको इस शरीर को इस्तमाल करना चाहिए। आप इसका जितना इस्तमाल करते हैं, ये उतना ही बहतर होता जाता है। कुछ साल पहले जब यहां बहुत कम लोग थे मैं उन्हें ट्रेकिंग पर ले गया तो जब हम चल रहे थे उससे लगभग छे हफते बहले एक नेवी का हेलिकॉप्टर मैंगलोर से उड़ा और मैंने उसके बारे में कहानिया सुनी थी पता नहीं वो कितनी सच है लोग कहते हैं कि उसमें कुछ जरूरी कागजात बगएरा थे उस हेलिकॉप्टर पर तीन सीनियर आफिसर और एक पाइलिट था हेलिकॉप्टर जंगल में क्रैश हो गया वो जंगल बहुत ही घना था पश्चिम घाट के जंगल बहुत ही ज्यादा घने है और छे हफते बाद भी उन्हें हेलिकॉप्टर नहीं मिला था तो सेना की एक पूरी बटालियन को वहाँ तैनात किया गया जो पूरे जंगल में एक सिरे से दूसरे सिरे तक इस हेलिकॉप्टर की तलाश कर रहे थे ताकि वहाँ जो भी उन्हें ढूनना था वो ढून निकाले तो वहाँ हत्यार के साथ सैनेक की एक पूरी बटालियन थी शायद 200 से 2500 लोग थे और वो जंगलों में घूम रहे थे वो छे हफ्तों से वहीं थे तो जब हम वहाँ पहुंचे हमें खाना पकाने में परिशानी हो रही थी क्योंकि बारिश हो रही थी और हम पूरा दिन चल कर पहुंचे थे फिर हम इस सेना की कैम्प में पहुंचे और खुद ही बिन बुलाए महमान बन गए क्योंकि खाने की खुश्बू अच्छी थी और आप भोजन की कीमत वाके तभी समझते हैं जब आप अपने शरीर का उस तरह से इस्तिमाल करते हैं अगर आप एक दिन में 20-30 किलोमीटर चलें और आपने पूरे दिन कुछ भी नहीं खाया हो तब आप भोजन की कीमत समझते हैं तो हम वहाँ पहुंचे और ये अफसर बहुत ही ओधार थे उन्होंने हमारा स्वागत किया और हमें देखकर बहुत ही खुश हुए वो वहाँ के कैप्टन थे और वहाँ एक सेने खड़ा था उन्हें भारत सेना में हवलदार कहते हैं क्या कहते हैं? हवलदार तो उसने हमें देखकर पूछा आप पैदल क्यूं चल रहे हैं? हमने कहा बस ऐसे ही हम चलना चाहते हैं उसे विश्वास नहीं हुआ बस ऐसे ही हम याँ छे हफतों से हैं हम बस इंतजार कर रहे हैं कि कभी ये काम खत्म होगा हर दिन हमें 20-30 किलोमीटर चल कर इस हेलिकॉप्टर को ढूणना पड़ता है जो हमें मिल नहीं रहा और आप बस मज़े के लिए चल रहे हैं? उसे विश्वास ही नहीं हुआ क्या ऐसा हो सकता है कि कोई बस मज़े के लिए पैदल चले? पैरों में छाले हो गए हैं उसे विश्वास नहीं हुआ वो ये नहीं समझता कि सेना में जो काम वो जबरदस्ती कर रहा है उसकी वज़े से उसकी सेहत इतनी अच्छी है हाँ? वो ये नहीं समझता तो सेहत सेहत के बारे में सबसे सरल चीज है बस शरीर का इस्तिमाल करना अगर आप शरीर का परियाप्त इस्तिमाल करें तो शरीर में खुद को सेहत मंद बनाने के लिए हर चीज मौजूद है क्या इसका मतलब है क्या यही सब कुछ है मुझे और कुछ नहीं होगा मैं बिलकुल ठीक रहूंगा मैं कहूंगा अगर हम शरीरिक रूप से अपने शरीर का उतना इस्तिमाल करें जितना हमें करना चाहिए तो इस धर्ती की 80 प्रतिशत बीमारियां बस गायब हो जाएंगी 80 प्रतिशत बाकी की 20 प्रतिशत में 10 प्रतिशत उस भोजन की वज़े से हैं जो कई अलगलग कारणों से हुई हैं एक है कर्म दूसरा वातावरन हो सकता है और सिस्टम में अन्य चीजें हो सकती हैं जिनके बारे में कुछ किया जा सकता है सभी बीमार लोगों में से अगर 90 प्रतिशत सिर्फ शरीर का इस्तिमाल करने और सही खाना खाने से ठीक हो जाएं तो 10 प्रतिशत को आसानी से संभाला जा सकता है लेकिन फिलहाल बीमारी की मात्रा इतनी बड़ी है क्यूंकि हम अच्छे से नहीं खाते या हम बहुत अच्छे से खाते हैं और शरीर का अच्छे से इस्तिमाल नहीं करते सरल शब्दों में कहें तो जैसे आप शरीर की कसरत करते हैं अगर आप बस ऐसा करें एक दिन में एक हजार बार बस एक दिन में हजार बार ऐसा करें और एक महीने के बाद देखिए कि आपका हाथ कितने अच्छे से काम करता है और कुछ नहीं बस यहां बैठकर दिन में हजार बार ऐसा करें तीस दिन बाद अब देखेंगे कि आपका हाथ बहुत अच्छे से काम कर रहा है अगर आप ऐसा अपने दिमाग के साथ करें तो यह एक महीने में बहुत अच्छा काम करेगा अगर आप ऐसा अपने दिल के साथ करें, तो ये अच्छे से काम करेगा अगर आप ये अपनी जीवन उर्जाओं के साथ करें, तो ये अच्छे से काम करेंगी जब ये सभी चीजें अच्छे से काम करती हैं, तो ये ही सेहत है तो आपको बस अपने शरीर, अपने दिमाग और अपनी उर्जाओं का इस्तिमाल करना है अगर इन तीन चीजों की अच्छी कसरत हुई है और ये संतुलित है तो आप सेहत मन्द होंगे मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ, ये बहुत पुरानी बात है ये दूसरा या तीसरा भाव स्पंदन कारेक्रम था, जो मैं करवा रहा था और ये एक छोटी सी जगह में था, जहां आपको बहुत सी बार सीड़ियां चढ़नी और उतरनी पड़ती हैं क्योंकि व्यवस्ता ही वैसी थी मैंने उस दिन गिना, मैं शिक्षक था, पर मुझे रसोई को संभालना था, और भी कुछ चीज़ें मैं उस दिन सीड़ियों पर 125 बार उपर नीचे गया और भाव स्पंदन के बाद मैंने काफी सेहतमन महसूस किया मुझे यकीन है कि आप में से कई लोग जिन्होंने भाव स्पंदन कारेक्रम में वॉलिंटेर किया है, वो बहुत शक्तिशाली और सेहतमन हो गए हैं अचानक से काम करने पर आप ठक सकते हैं लेकिन अगर आप अपने जीवन में काम धीरे धीरे बढ़ाएं शारीरिक, मानसिक और उर्जा अगर आप ये सभी काम करें तो सेहत आएगी आपका शरीर अच्छे से काम कर रहा है आपका मन अच्छे से काम कर रहा है और आपकी उर्जा दोनों को सहारा दे रही है ये सुनिश्चित कर रही है कि सब कुछ अच्छे से चल रहा है, यही सेहत है. जीवन पूरे प्रभाव में चल रहा है, यही सेहत है. सेहत कोई आइडिया नहीं है. यह कोई मेडिकल आइडिया नहीं है. मेडिकल शेत्र के लोग और मेडिकल ग्यान ज्यादा से ज्यादा जरूरी हो रहा है, क्यूंकि हमने बहुत सी अस्वस्थ जीवन शैलिया बनाई है. दुनिया में इस से पहले कभी भी दवाई इतनी महत्वपूर्ण नहीं थी, जितनी आज है. सिर्फ इसलिए, क्यूंकि हम ज्यादा से ज्यादा बैठ कर काम कर रहे हैं, और ज्यादा से ज्यादा बीमार हो रहे हैं. सौ साल पहले, जितना काम साट साल का आदमी करता था, उतना काम आज बीस साल का आदमी नहीं कर पाता. इसका मतलब है, हम मानवता को कमजोर बना रहे हैं. हम एक विक्रित मानवता बन जाएंगे कुछ समय के बाद. तो आपको इसका इस्तिमाल करना चाहिए. सेहत कोई ऐसी चीज नहीं है, जिसका आप अविश्कार करते हैं. सेहत आपका आइडिया नहीं है. जीवन का अच्छे से चलना ही सेहत है. जीवन की प्रक्रिया अच्छे से चल रही है, यही सेहत है. सेहत जीवन का तरीका है. तो ये सेहत मन्द होगा